दोस्तों आज के इस video mein aap sabko ratio and proportion मतलब अनुपात और समानुपात के क्वेश्चन हल कराए जाएंगे, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए हमारा पहला क्वेश्चन है, 28 आदमी किसी काम को 25 दिन में करते हैं, ठीक है, तो 35 आदमी उस काम को कितने दिन में करेंगे, ये क्वेश्चन कह रहा है, तो इसी को हम हल करेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर लिखेंगे हल या सॉल्यूशन, ठीक है। अब देखिए 35 आदमी किसी काम को कितने दिन में करेंगे, तो यहाँ पर लिखेंगे माना 35 आदमी एक्स दिन में करेंगे। हमने मान लिया 35 आदमी उसी काम को एक्स दिन में करेंगे, ठीक है। देखिए आदमी का Ratio 28 और 35 आदमी है, तो इनका Ratio समानुपाते एक्स और देखिए क्या है 25 दिन, इसका अनुपात इस तरह लिखेंगे, ठीक है। आदमी का Ratio 28 और 35 समान अनुपात है, ये समान अनुपात का चिन्ह है, ये अनुपात का चिन्ह है। एक्स क्या है दिन है हमने माना है, और 25 भी दिन है, इस तरह लिखेंगे। इसका मतलब हो गया 28 बटे 35। देखिए अनुपात का मतलब होता है भाग, तो हमने कर दिया 28 बटे 35 समान अनुपात है, ठीक है, मतलब बराबर कर देंगे, एक्स बटे 25 हो जाएगा। बस इसी को सॉल्व कर लेंगे, आंसर आ जाएगा। तो देखिए इस तरह का जो लिखा रहे तो तिर्यक गुणा कर देते हैं, मतलब पैंतीस एक्स हो जाएगा बराबर अट्ठाईस गुणे पच्चीस। तो यहाँ पर लिख देते हैं एक्स बराबर अट्ठाईस गुणे पच्चीस बटे, ये देखिए एक्स के साथ पैंतीस जो है गुणा में है, इधर जाएगा भाग में हो जाएगा, तो यहाँ पर पैंतीस कर देंगे। अब देखिए पाँच से कट रहा है पच्चीस और पैंतीस, पाँच सत्ते पैंतीस, पाँच पच्चीस पच्चीस। अब देखिए सात से भी अट्ठाईस कट रहा है, सात चौक अट्ठाईस, यहाँ पर चार आ गया, बचा क्या एक्स बराबर चार गुणे पाँच बराबर बीस दिन, क्या है एक्स बराबर दिन है।
तो देखिए हमने जो माना था पैंतीस आदमी एक्स दिन में करेंगे, एक्स का मान आ गया बीस, मतलब पैंतीस आदमी उसी काम को बीस दिन में करेंगे। देखिए अगर जो आपको इस तरह क्वेश्चन दिया रहे तो सबसे पहले आदमी का अनुपात लेंगे। आदमी यहाँ पर देखिए अट्ठाईस है और पैंतीस है, उनका अनुपात और संबंधी, ठीक है, इसे संबंधी कहते हैं या समानुपाती। तो समानुपात कर लेंगे, दिनों का अनुपात, उसी को सॉल्व कर लेंगे तो आ जाएगा हमारा आखिर कितने दिन में काम होगा। तो देखिए हमारा दूसरा क्वेश्चन है, तीस आदमी किसी काम को साठ दिनों में करते हैं तो बीस आदमी उसी काम को कितने दिनों में करेंगे। तो देखिए क्वेश्चन सेम टू सेम है, बस आपको थोड़ा सा दिमाग यहाँ पर लगाना होगा। तो यहाँ पर लिखेंगे हल या सॉल्यूशन। माना बीस आदमी उसी काम को एक्स दिन में कर रहे हैं, माना यहाँ पर माना लिखना जरूरी है, माना बीस आदमी उसी काम को एक्स दिन में करेंगे। हमने मान लिया बीस आदमी उसी काम को एक्स दिन में करेंगे। तो सबसे पहले लिखेंगे आदमी का अनुपात। आदमी क्या है यहाँ पर तीस और बीस, तो यहाँ पर हो जाएगा तीस अनुपाते बीस, और ये है समानुपात, समानुपात का चिन्ह लगाएंगे। और यहाँ पर लिखेंगे दिनों का अनुपात, दिन क्या है एक्स अनुपाते साठ दिन, साठ हो जाएगा। अब इसको सॉल्व कर लेंगे तो आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए तीस अनुपाते बीस, इसका मतलब हो जाएगा तीस बटे बीस। अब देखिए संबंधवान, ठीक है, ये संबंधवान है या समानुपात का चिन्ह है, इसका मतलब बराबर हो जाएगा एक्स अनुपाते साठ का मतलब बटे साठ हो जाएगा। अब इसी को सॉल्व कर लेंगे। अगर जो कोई भिन्न बराबर है, ठीक है, तो इसका गुणा तिर्यक कर लेंगे, तीस का गुणा साठ में, बीस का गुणा एक्स में, तो यहाँ पर हो जाएगा बीस एक्स बराबर तीस गुणे साठ। अब यहाँ पर हमको निकालना है एक्स का मान, तो एक्स बराबर लिखेंगे तीस गुणे साठ और बटे बीस, क्योंकि यहाँ पर जो बीस है एक्स के साथ गुणा चिन्ह में था, दूसरे साइड जाएगा तो भाग चिन्ह में हो जाएगा।
अब यहाँ पर देखिए x बराबर जीरो से जीरो कैंसिल, दो तीन छः आ जाएगा तीस गुणे तीन, क्योंकि यहाँ पर नीचे कुछ नहीं बचा है तो हमने यहाँ पर लिख दिया। अब इनका हम गुणा कर लेंगे तो हो जाएगा x बराबर तीन त्रिका नौ, जीरो लगा देंगे तो आ जाएगा नब्बे दिन। मतलब बीस आदमी उसी काम को नब्बे दिन में करेंगे। देख लीजिए यहाँ पर फिर से हमने x का मान निकाल लिया, x का मान नब्बे आया है। ठीक है, इस तरह आप कर सकते हैं किसी क्वेश्चन को। अगर जो आप सबको समानुपात या अनुपात के क्वेश्चन समझ में आ गए हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे और मज़ेदार वीडियो के लिए। मिलते हैं नए वीडियो में, तब जय हिंद, जय भारत।